साढ़े आठ लाख रुपए से प्राइस स्टार्ट हो जाता है इस गाड़ी को। इतने प्राइस में आपको रिफाइंड इंजन मिल जाएगा, डायमेंशन अच्छी रहती है गाड़ी की, कॉम्पैक्ट एसयूवी आपको मिल जाएगी। तो मेरा नाम KHUSHAL KUMAR, इस वीडियो में बात करने वाले हैं MARUTI SUZUKI BREZZA के बारे में। अगर आपका बजट नौ से दस लाख रुपए के तो आप भाई इस गाड़ी को देख सकते हैं। इस कार का सेकंड बेस वेरिएंट रहने वाला है जो कि बी एक्स आई वेरिएंट है। इस गाड़ी में आपको सभी बेसिक फीचर्स मिल जाएंगे, आपको आफ्टर मार्केट वर्क कराने की जरूरत नहीं है। इस कार का बेस वेरिएंट भी आता है जो कि eight lakh thirty thousand rupees का एक शोरूम प्राइस पर ही मिल जाता है, लेकिन बेसिक फीचर्स की काफी कमी रहेगी उस वाले वेरिएंट। फिर अगर आप चाहते हैं कंपनी फिटेड आपको सभी फीचर्स मिल जाए, आफ्टर मार्केट आपको वर्क ना कराना पड़े, तो भाई आपके पास ये यही बेस्ट ऑप्शन रहेगा। आफ्टर मार्केट करवाने में वारंटी का भी इशू हो सकता है। One lakh forty thousand rupees आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ते हैं अगर आप बेस मॉडल ले रहे हैं और आप अपग्रेड करना चाहते हैं बी एक्स आई वेरिएंट पे। तो चलिए फिर क्या कहता हूँ मैं इस कार की की से उस तरह की आपको इस कार में की मिल जाएगी। रिमोट सेंटर लॉकिंग रहने वाली है जिस पर आपको लॉक अनलॉक का मिल जाएगा। सुजुकी का हो गया यहाँ पर लोगो और दोनों ही की सेम रहेंगे इस कार में। और ये इस कार की फ्रंट प्रोफाइल, फ्रंट में आपको मिल जाएंगे प्रोजेक्टर हेलोजन हेडलैम्प्स और इंडिकेटर में रहेगा यहाँ पर बल्ब। ये ग्रिल इस कार की, क्रोम मिल जाता है आपको यहाँ पर, ग्रे फिनिश में रहेगी। सुजुकी का लोगो हो गया। ग्रिल इस कार की काफी बढ़िया लगती है देखने में। टॉप मॉडल तक आपको इसी तरह की ग्रिल मिलेगी। फोग लैंप्स आपको चाहिए तो टॉप मॉडल के साइड मिल सकते हैं या फिर आप ऐसे इसके तौर पर ले सकते हैं यहाँ से। आफ्टर मार्केट में क्या होता है कि वायरिंग का इशू आ जाता है, वारंटी वाइड हो जाती है। तो फिर इस कार की साइड प्रोफाइल, व्हील कवर्स मिल जाते हैं आपको जो कि बेस मॉडल से ऑफर हो जाते हैं। 16 इंच के स्टील व्हील्स रहेंगे विद व्हील कवर्स। 215 बाई 60 आर 16 की प्रोफाइल रहने वाली है। इन सब साइड क्लैडिंग रहेगी जो कि कार की पूरी बॉडी तक रहने वाली है। रफ एंड टफ लगती है कार देखने में इन क्लैडिंग की वजह से। वेरियस कार के ओआरवीएम इंडिकेटर भी आपको इसी पर मिल जाता है, बॉडी कलर में रहेगा। बेस मॉडल से ही आपको इंडिकेटर ओआरवीएम पर मिल जाता है इस कार का। और जो ओआरवीएम्स है वो आपको इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल मिल जाते हैं। बी प्लस ब्लैक कलर का हो गया, डोर हैंडल बॉडी कलर का। ऊपर साइड आपको रूफ रेस नहीं मिलेगी। वो मैं आपको इंटीरियर दिखाता हूँ एक बार, सभी बेसिक फीचर्स के साथ रहेगा इंटीरियर इस कार का। दिखने में भी बढ़िया लगता है। आपको यहाँ पर ग्रे फिनिश भी मिल जाती है, प्रीमियम सा इंटीरियर इस कार का। और एक एक करके सभी फीचर्स को देख लेंगे और क्या क्या ऑफर करे जाने वाले हैं आपको इसका इंटीरियर में। इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल, इलेक्ट्रिकली फोल्डेबल दिए गए इस कार के ओआरवीएम्स। यहाँ पर आपको इसके कंट्रोल्स मिल जाते हैं। फिर ये ओवरऑल इस कार की साइड प्रोफाइल, डायमेंशन वाइज आप इस कार को देखते हैं तो काफ़ी बढ़िया है इस कार की डायमेंशन, जैसे आप देख सकते हैं इस प्राइस सेगमेंट में अगर आप देखेंगे तो। तो ये रही combine look back of side profile की इस कार की, देखने में काफ़ी बढ़िया लगती है बैक से देखने में भी। एलई टेल लाइट ऑन होने के बाद जैसे आप देखो उस तरह की आपको इसमें एलई टेल लाइट मिल जाएगी। बेस मॉडल से ऑफर हो जाती है इस कार में। इंडिकेटर बैक लाइट में रहेगा यहाँ पर बल्ब। ऊपर साइड हो गया shark fin antenna, rear spoiler, high mount stop lamp, rear defogger मिल जाता है आपको बी एक्स आई वेरिएंट में अगर आप बेस मॉडल से कंपेयर करते हैं तो। सुजुकी का लोगो हो गया, brezza की बैजिंग हो गई, यहाँ पर स्पेस देकर लिखा गया है। नीचे की साइड चार पार्किंग सेंसर्स रहेंगे, रिफ्लेक्टर्स हो गए। अब चलिए मैं आपको इसका बूट दिखाता हूँ कितना स्पेस आपको इसका बूट में दिया जाएगा। पांच ट्रे आपको नहीं मिलेगी यहाँ पर।
वो spare wheel 215 by 60 R sixteen की प्रोफ़ाइल रहने वाली है सेम प्रोफ़ाइल है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। तो ये तो बात रही इस कार के एक्सटीरियर के बारे में। जैसे हमें देखो इतने फीचर्स आपको इस कार के एक्सटीरियर मिल जाते हैं। बेसिक फीचर की तो कोई भी कमी आपको एक्सटीरियर से नहीं लग रही होगी। व्हील कवर्स रियर डिफोगर जैसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं प्रोजेक्टर हेलोजन हेडलैम्प्स और अब इस कार को बिल्कुल बेस वेरिएंट से कंपेयर करते हैं तो एक्सटीरियर में तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहेगा फीचर्स में, फिर सिर्फ़ इसमें डिफोगर ऐसा फीचर है जो कि बेस मॉडल में नहीं मिलता और इसी वेरिएंट में मिल जाता है। मेनली जो फीचर्स में डिफरेंस है वो इंटीरियर में दिया गया है। जब मैं इंटीरियर में चलूँगा तो फीचर्स दिखा दूँगा। अगर आपको L E D R S L E D projector headlamps alloy wheels जैसे फीचर चाहिए और इसी के साथ आपको सनरूफ जैसे फीचर्स भी चाहिए तो फिर आप इसके जेड एक्स आई वेरिएंट की साइड जा सकते हैं। One lakh forty thousand rupees आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे उस वाले वेरिएंट के लिए। अगर आप सनरूफ के फ़ैन हैं तो आप जेड एक्स आई वेरिएंट की साइड ज़रूर जाइए। तो इसका आपको K fifteen C fifteen hundred C C का इंजन मिल जाएगा, जो कि प्रोड्यूस करता है one hundred one B H P की power one thirty six N M का टोर्क फोर सिलेंडर में रहती है कार। तो चलिए मैं आपको इसका इंटीरियर दिखाता हूँ, फिर क्या ऑफ़र करा जाने वाला आपको इसका इंटीरियर में। और ये इंटीरियर इस कार का डुअल कलर में रहेगा, जिसको बता रहा हूँ, जो डोर है इस कार का, वो आपको ब्लैक कलर में मिल जाता है पूरा। डोर हो गया ब्लैक कलर का, चार पावर विंडो कंट्रोल्स हो गए। ऑटो और डाउन पावर विंडो कंट्रोल मिल जाएँगे लोक अनलॉक के लिए हो गया इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल इलेक्ट्रिक फोल्डेबल ओआरवीएम्स यहाँ पर उसके कंट्रोल्स मिल जाएँगे। यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच मिल जाता है बाहर स्पेस है डॉक्यूमेंट स्पेस और स्पीकर फिर बाहर से देखने में कुछ तरह का लगेगा इंटीरियर इस कार का। वो ये driver side seat driver seat adjustment का फीचर और रिक्लाइन करने का। ट्रैक्शन ऑन का बटन हो गया। और ये इस कार का बैक डोर डोर हो गया ब्लैक कलर का पावर विंडो कंट्रोल हो गए। सॉफ्ट टच है बार्डर स्पेस डॉक्यूमेंट स्पेस और स्पीकर रहने वाला इंटीरियर कार का। ये करके हम सभी फीचर्स को देखने वाले हैं क्या क्या ऑफ़र करे जाएँगे आपको इस कार के इंटीरियर में। सभी बेसिक फीचर्स रहेंगे इस कार में। सबसे पहले स्वागत मैं इस कार के स्टीयरिंग व्हील से ही। स्टीयरिंग मॉडल कंट्रोल्स मिल जाते हैं सुजुकी का लोगो हो गया साइड में क्रोम दिया गया है। वो देखने में काफ़ी प्रीमियम सा लगता है इसका स्टीयरिंग व्हील। इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आरपीएम मीटर स्पीडोमीटर तो मिल जाएगा आपको उसमें एनालॉग बीच में एमआईडी दी जाएगी, इसमें इसके फ्यूल का कितना चलेगा क्या माइलेज दे रही है। कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको उसमें दिखती रहेंगी। यहाँ पर हो गया ट्रिप का। जैसे आप जैसे ट्रिप ये लगी हुई है। और ये driver side AC vent side में आपको ग्रे फिनिश मिल जाएगी। ट्रैक्शन ऑन का हो गया पर बटन और ये सेंटर कंसोल इस कार का। सेवन इंच का टच स्क्रीन एंटरटेनमेंट सिस्टम रहने वाला है, जो कि एंड्रॉइड ऑटो पर कार प्ले के साथ रहेगा। वायरलेस नहीं है वायर्ड रहेगा। यहाँ पर भी आपको ग्रे फिनिश मिल जाती है। एसी वेंट्स हो गए यहाँ पर, हज़ार लाइट का बटन है। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी मिल जाएगी आपको। ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट है यूएसबी पोर्ट थोड़ा स्पेस हो गया यहाँ पर। वो फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहेगी का कुछ तरह का नोब है यहाँ पर। वो ये हैंड ब्रेक का फोल्डर्स हो गए यहाँ पर। और ये driver side sun visor vanity mirror आपको यहाँ पे नहीं मिलता, सिर्फ़ टिकट होल्डर मिल जाएगा। वो ये I R B M manually डीनेट एडजस्टमेंट मिल जाती है। माइक हो गया यहाँ पर। वो ये को driver side sun visor vanity mirror के साथ रहेगा। ग्रैब हैंडल कुछ तरह की रहेंगी इसका की फ्रंट सीट्स जिनमें आपको मिल जाएँगे एडजस्टेबल हेडरेस्ट फैब्रिक सीट्स रहने वाली हैं।
जिन पर उस तरह का डिज़ाइन बना हुआ है, जिसे आप देख सकते हैं। और आपको ड्राइवर साइड डोर टॉप हो गया ब्लैक कलर का सॉफ्ट टच है border space document space power window control और ये रहा कार का ग्लव बॉक्स कितने साइज़ का रहने वाला है, बढ़िया साइज़ है ग्लव बॉक्स का। तो ये तो बात है इस कार के फ्रंट सीट पर बैठकर आपको यहाँ पर जो भी फीचर्स मिल जाते हैं वो आपको दिखाई दिए हैं। जैसे आपने देखा इसमें आपको टू टिन का इन्फोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, जो कि आपको बेस मॉडल में नहीं मिलता है। काफ़ी बंदे ऐसे होते हैं जिनको आफ्टर मार्केट काम बिल्कुल ही नहीं कराना, तो ये वाला वेरिएंट बिल्कुल बेस्ट है उनके लिए, क्योंकि आपको यहाँ पर कोई भी फीचर्स में कमी महसूस नहीं हो रही होगी। ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी है और डैशबोर्ड भी काफ़ी प्रीमियम सा लगता है। अब चलिए फिर लेके चलते उस कार की रेयर सीट पर वहाँ पर आपको कितना स्पेस मिल जाएगा। ड्राइवर सीट को अपनी हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर देता हूँ, जिससे आपको सही से आइडिया हो जाएगा कितना लेग रूम है यहाँ पर। मेरी हाइट सिक्स फीट है, तो कितना लेग रूम रहेगा इस कार में। लेग रूम और हेड रूम में बिल्कुल भी कमी नहीं है। और रियर सीट पर बैठे उस तरह का लगेगा डैशबोर्ड इस कार का। फ्रंट में कैबिन लैम्प तो आपको नहीं मिलता है, कैबिन लैम्प आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिस वजह से रियर सीट पे भी ब्राइटनेस अच्छी रहेगी। फ्रंट में भी एडजस्टेबल हेडरेस्ट और बैक में भी आपको मिल जाएँगे एडजस्टेबल हेडरेस्ट। आपको यहाँ पर ग्लास मिल जाता है कितने साइज का, ग्रैब हैंडल हो गया और ये रहा back door, power window controls हो गए, डोर अपना ब्लैक कलर का और ये डी सी वेंट्स। तो वही ओवरऑल कुछ तरह इस कार का वॉक अराउंड जो फीचर्स आपको इसका इंटीरियर और एक्शन मिल जाते हैं और आपको सभी दिखा दिए हैं। जैसे आपने देखा इसमें आपको सभी बेसिक फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे touch screen and M system हो गया सेवन इंच का, एंड्रॉइड ऑटो पर प्ले के साथ रहता है, steering mounted controls, four speaker के साथ रहेगा, ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल एसी हो गई, power folding mirrors, adjustable rear headrest, कुछ ऐसे फीचर्स आपको वी एक्स आई वेरिएंट में दिए जाते हैं। तो चलिए फिर आपको इस कार का और वेरिएंट की वीडियो देखनी है, अभी किसी और कार का वॉक अराउंड देखना है तो हमारे चैनल को विजिट कर सकते हैं। फ्यूचर में ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।